हेलो दोस्तो मैं धीरज आपके अपनी यूट्यूब चैनल अनली फोर कॉंपेटर्स पर आपका स्वागत है दोस्तो मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से प्राक्रितिक शुरोतों में कौन-कौन से प्रमुक अम्मल पाया जाते हैं दोस्तो ये टोफिक किसी भी कॉंपेटर्स पर आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है इसली वीडियो पूरा देखेगा और शाथी लाइक, सेर और सब्सक्राइब जरू कर दिजेगा तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ पहला है लाल चीटी, बिच्छू में कौन सा अमल पाया जाता है ठीके यहाँ दो कोशिते ने लाल चीटी और बिच्छू में कौन सा अमल पाया जाता है लाल चीटी और बिच्छू में एकी अमल पाया जाता है दोस्तो उस अमल कर नाम है फॉर्मी का अमल ठीके यह आप याद रखेगा कि लाल चीटी और बिच्छू में कौन सामल पाया जाता है यहां फॉर्मिक अमले ठीके यह आप याद रखेगा चलिए अगला देखते हैं अगला है खटे फल में कौन सामल पाया जाता है तो हो जाएगा साइट्रिक अमले ठीके खटे फल में कौन सामल जाता है तो घास पत्ता है में कौन साभला पाए जाता है दोस्तों बैंजुय का रिखिम यहाद रखिएगा तीली अगला देखते है अगला है सारेल के वृच में खोन सामले पाए जाता है ओग जेलिक और याप रहे किएगा important है सारल का प्रिच में कौन सामल पाई जाता है और जेलिक और ठीक है पलका रस और फ़िटकरी सोरा में कौन सामल पाने जाता है विशा है नाइटरीक और ठीक है नाइ्ट्रिक अंले फीट करी और सोडा में सामल पाये जाता है चिलिघ्ला देखते है अगला है smeth Есть हरा कसीस में सामल पाये जाता है this हारा काशिश में कॉन सामल पाः ढाँ दोस्तो सलफ्यूरिक अंपल ठीक है सालफ्यूरिक अंपल हरा कशिश में कौन सामल पाइजाता है शूत्र क्या होता है और सव four two याद रखेगा चलिए अगला देखते हैं अगला है दूध में कौन सामल पाया जाता है दूध में कौन सामल पाया जाता है लेक्टिक आमल ठीक है लेक्टिक आमल दूध में कौन सामल पाया जाता है लेक्टिक आमल याप याद रखेगा ठीक है चलिए अगला देखते हैं अ में ब्यूटेरिक आमल पाया जाता है ठीक है चलिए अगला दखते हैं अगला है सेब अगला है सेब केला और आलू गाजर में कौन सा आमल पाया जाता है ठीक है सेब केला आलू और गाजर चारों जो है सब्जी वह उसमें कौन सा आमल पाया जाता है ठीक है यह फल है यह सब् मैं मौनत्र इखीव केला आलू घाजण में कोन सामल पाया जाता है मौनत्र टैनीक अमलों ठीक है चाय में टैनिक आमल पाया जाता है ठीक है चलिए अगला देखते हैं अगला है मुत्र में कौन सा आमल पाया जाता है ठीक है मुत्र में कौन सा आमल पाया जाता है तो मुत्र में यूरिया आमल पाया जाता है ठीक है या प्याद रिखेगा ठीक है चलिए अगला देख क्या होता है यह आप याद दखेगा पाच्छा करस्में कौन सामल पाई दाता है हाइड्रो कलोरिक आमल दोस्तों यह टोफिक बहुत ही इंपोर्टन्ट है जैसे कि मैं पहले ही बोल चुका हूं इसलिए ऐसे आप दो तिन बार देखो गे तो आपको आसानी से याद हो ठीक है दोस्तों फिर मिलेंगे नएव एजुकेशनल वीडियो के साथ थाइंक यू अ